आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। स्कूली पाठ्यक्रम में परशुराम चरित्र और गीता सार को शामिल किया जाएगा। सीमा सुरक्षा बल के पेंशन भोगियों की शिकायत के निवारण के लिए आज पेंशन अदालत लगाई जाएगी। राज्य मंत्रिपरिषद ने सहकारी बैंकों से किसानों को अल्पावधि फसल ऋण देने की योजना को जारी रखने का फैसला किया और भोपाल में कल से hockey India senior women national championship शुरू होगी। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि परशुराम चरित्र और गीतासार को शिक्षा पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। इस बारे में पाठ्यक्रम समिति की बैठक करने के निर्देश दिए गए हैं। मुख्यमंत्री कल मंत्रालय में मंत्रिपरिषद की बैठक के पहले मंत्रिगण को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने बताया कि संस्कृत पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए प्रोत्साहन स्वरूप छात्रवृत्ति की व्यवस्था की जा रही है। उन्होंने विद्यार्थियों को जुलाई महीने से छात्रवृत्ति मिलना शुरू करने के निर्देश भी दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि संस्कृत शिक्षकों के सभी पद भरे जाएंगे। अब तक उन्नीस सौ पद भर लिए गए हैं, शेष पर भर्ती जारी है। जब तक शिक्षकों की भर्ती नहीं होती तब तक अतिथि शिक्षक की व्यवस्था की जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि संस्कृत शिक्षकों के पदों पर भर्ती से युवा संस्कृत भाषा के प्रति आकर्षित होंगे और संस्कृत शिक्षण को करियर के रूप में अपनाने के लिए भी प्रेरित होंगे। राज्य मंत्रिपरिषद की कल हुई बैठक में ओंकारेश्वर में शंकराचार्य की प्रतिमा स्थापना, जबलपुर में मेडिकल कॉलेज के लिए स्वीकृति राशि बढ़ाने जैसे कुछ अन्य महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए गए। मंत्रिपरिषद ने ओंकारेश्वर में आचार्य शंकर की 108 फुट ऊंची बहुधातु प्रतिमा और पेडेस्टल कार्य के लिए 148 करोड़ से अधिक की राशि स्वीकृत की है। वहीं मंत्रिपरिषद ने जबलपुर के नेताजी सुभाष चंद्र बोस चिकित्सा महाविद्यालय में डेढ़ सौ से ढाई सौ एमबीबीएस सीट्स में वृद्धि के लिए एक सौ इकहत्तर करोड़ उनतालीस लाख रुपए राशि की प्रशासकीय स्वीकृति दी है। इसके अलावा मंत्रिपरिषद ने सिंगरौली में प्रस्तावित खनन प्रौद्योगिकी संस्थान में पचानवे पदों के लिए वित्तीय प्रावधान की स्वीकृति भी दी। साथ ही प्रदेश में कोरोना महामारी के प्रकोप के कारण निम्न आय वर्ग वाले घरेलू उपभोक्ताओं को विद्युत देयकों के भुगतान में आ रही कठिनाइयों को देखते हुए मुख्यमंत्री विद्युत बिलों में राहत योजना का अनुमोदन भी किया। चार राज्यों राजस्थान, उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ से सीमा सुरक्षा बल के सेवानिवृत्त पेंशनभोगी और पारिवारिक पेंशनभोगियों की पेंशन संबंधी शिकायत और उनके निवारण के लिए एक राष्ट्रव्यापी पेंशन अदालत आज पांच मई को सीमा सुरक्षा बल अकादमी टेकनपुर जिला ग्वालियर में लगेगी। राष्ट्रव्यापी पेंशन अदालत में दिनेश कुमार शर्मा उप कमांडेंट सीमा सुरक्षा बल अकादमी को नोडल ऑफिसर नियुक्त किया गया है। सीमा सुरक्षा बल के पेंशन भोगी और पारिवारिक पेंशन भोगी पेंशन अदालत के संबंध में किसी प्रकार के प्रश्न के समाधान के लिए नोडल ऑफिसर के मोबाइल नंबर सात नौ सात छह शून्य चार तीन दो पांच नौ पर संपर्क कर सकते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि दतिया में लॉ कॉलेज खोलने के साथ साथ पुलिस ट्रेनिंग स्कूल भी खोला जाएगा। मुख्यमंत्री मां पीताम्बरा माई के प्राकट्य उत्सव और दतिया गौरव दिवस के अवसर पर दतिया में आयोजित समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि दतिया में हवाई सेवाएँ शुरू की जाएँगी। उन्होंने कहा कि पीताम्बरा माई की कृपा और स्वामी जी महाराज के आशीर्वाद से दतिया का जो स्वरूप निखरा है, उसमें गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा का परिश्रम शामिल है और राज्य सरकार दतिया के विकास में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी। इससे पहले मां पीताम्बरा ट्रस्ट की अध्यक्ष और राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने भी कार्यक्रम को संबोधित किया।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। राज्य मंत्रिपरिषद ने वर्ष 2021-22 में सहकारी बैंकों के माध्यम से किसानों को शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर अल्पावधि फसल ऋण देने की योजना को निरंतर रखने का निर्णय लिया है। योजना में वर्ष 2021-22 के लिए गत वर्ष की भांति बेस रेट 10 प्रतिशत रखा गया है और खरीफ 2021 सीजन की ड्यू डेट 15 अप्रैल और रबी 2021-22 की ड्यू डेट 15 जून रखी गई है। गत वर्ष अनुसार निर्धारित बेस रेट 10 प्रतिशत के अधीन खरीफ और रबी सीजन में अल्पावधि फसल ऋण लेने वाले सभी किसानों के लिए एक प्रतिशत सामान्य ब्याज अनुदान और निर्धारित ड्यू डेट तक ऋण की अदायगी करने वाले किसानों को चार प्रतिशत अतिरिक्त ब्याज अनुदान प्रोत्साहन स्वरूप राज्य शासन द्वारा दिया जाएगा। मंत्रालय में मंत्रिपरिषद की कल हुई बैठक में पांच सौ बहत्तर करोड़ छिहत्तर लाख रुपए की तीन सिंचाई परियोजनाओं की पुनरीक्षित प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की गई है। इसमें सोनपुर मध्यम सिंचाई परियोजना सिंचाई क्षमता सात हजार हेक्टेयर सेच क्षेत्र के लिए लागत राशि एक सौ इक्यासी करोड़ अस्सी लाख रुपए, भाम राजगढ़ मध्यम सिंचाई परियोजना सिंचाई क्षमता सात हजार नौ सौ हेक्टेयर रबी के लिए लागत राशि तीन सौ एक करोड़ और सूरजपुरा मध्यम सिंचाई परियोजना शामिल है।
पिछले कुछ समय से भोपालवासी पुरुष हॉकी में बेहतरीन प्रदर्शन के साक्षी बने हैं। इसी क्रम में अब भोपाल में कल से सत्रह मई तक देश की बेहतरीन महिला हॉकी खिलाड़ी अपनी हॉकी स्टिक का जादू बिखेरेंगी। मेजर ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम में बारहवीं hockey India senior women national championship 2022 की शुरुआत होगी। इस चैंपियनशिप में देश के 27 टीमें अपने कौशल का प्रदर्शन करेंगी। बारहवीं hockey India senior women national championship में मेजबान मध्य प्रदेश के अलावा चंडीगढ़, बिहार, हरियाणा, असम, बंगाल, पंजाब, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तराखंड, झारखंड, आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, कर्नाटक, तमिलनाडु, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान और निकोबार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, गोवा, गुजरात, केरल, तेलंगाना, ओडिशा और हिमाचल प्रदेश की टीमें भाग लेंगी। मध्यप्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी भोपाल के राइफल पिस्टल और शॉटगन विधा के लिए टैलेंट सर्च आज से सत्रह मई तक होगा। अकादमी के प्रशिक्षक चिन्हित जिलों में अलग अलग समय और तारीख पर जाकर प्रतिभाओं का चयन करेंगे। मध्यप्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी के टैलेंट सर्च में तेरह से सोलह वर्ष के बालक और बालिकाएँ सम्मिलित हो सकते हैं। वहीं गुना जिला खेल और युवा कल्याण अधिकारी के के खरे ने बताया कि मध्यप्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी भोपाल, गुना और अशोकनगर जिले के खिलाड़ियों के चयन आज किए जाएँगे। राइफल, पिस्टल और शॉटगन विधा की प्रतिभाओं का चयन कार्यक्रम दक्ष शूटिंग अकादमी एबी रोड में किया जाएगा, जिसमें गुना और अशोकनगर जिलों के सभी विकास खंड के खिलाड़ी भाग ले सकते हैं। उन्होंने बताया कि चयन के लिए शामिल होने वाले बालक और बालिकाओं की उम्र तेरह से सोलह वर्ष के बीच होनी चाहिए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI तीन दिवसीय यूरोप दौरे के आखिरी दिन कल फ्रांस की राजधानी पेरिस पहुँचे। यहाँ उन्होंने भारतीय मूल के लोगों से मुलाकात की। उन्होंने फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों से भी मुलाकात कर उन्हें राष्ट्रपति चुनाव में जीत की बधाई दी। भारतीय रिजर्व बैंक ने महँगाई को नियंत्रित करने के लिए रेपो रेट चार प्रतिशत से बढ़ाकर चार दशमलव चार शून्य प्रतिशत कर दिया है। इस निर्णय से सभी प्रकार के लोन लेने अब महँगा हो जाएगा। प्रदेश के किसान यदि सौर ऊर्जा संयंत्र लगाते हैं तो उसका तीस प्रतिशत खर्चा राज्य सरकार उठाएगी। इस आशय का निर्णय राज्य मंत्रिपरिषद ने किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आठ मई को मंदसौर में मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन करेंगे। बैतूल जिला कलेक्टर ने महिला एवं बाल विकास विभाग के कार्यों की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि जिले की सभी आंगनवाड़ियों की व्यवस्थाएँ और उनके अभिलेख दुरुस्त रखे जाएँ और सभी बिजली कंपनी के प्रमुख उपभोक्ताओं को बेहतर गुणवत्ता की बिजली प्रदान करने और सुविधाओं में विस्तार करने जैसे मुद्दों पर जबलपुर के शक्ति भवन में आज से सात मई तक चर्चा की जाएगी।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। स्कूली पाठ्यक्रम में परशुराम चरित्र और गीता सार को शामिल किया जाएगा। सीमा सुरक्षा बल के पेंशन भोगियों की शिकायत के निवारण के लिए आज पेंशन अदालत लगाई जाएगी। राज्य मंत्रिपरिषद ने सहकारी बैंकों से किसानों को अल्पावधि फसल ऋण देने की योजना को जारी रखने का फैसला किया। और भोपाल में कल से hockey INDIA senior women national championship शुरू होगी। आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।